जय हिंद aspirants, this is Ahir and welcome back to SSBCrackExams. नए पार्लियामेंट के बिल्डिंग में स्पेशल सेशंस जो है वो स्टार्ट हो चुके हुए हैं और recently Vice-president Jagdeep Dhankhar ji ने गज द्वार यानी कि एक मेन एंट्रेंस, दरअसल शायद आप लोगों को पता नहीं होगा कि हमारे नए पार्लियामेंट के पूरे छह एंट्रेंस हैं और साथ ही साथ ये छह एंट्रेंस के आगे हमें छह अलग-अलग एनिमल या फिर क्रीचर्स देखने को मिलेंगे जो कि गार्डियन एनिमल्स भी हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे वही शेयर करने की कोशिश करूंगा जो recently, uh, Vice-president Jagdeep Dhankhar ji ने फ्लैग होइस्टिंग किया हुआ था गज द्वार पर। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि वो छह एनिमल्स कौन-कौन से हैं और हमने उनका इंस्पिरेशन कहां से लिया हुआ है। तो सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर की सुबह संडे के दिन, जो कि नए पार्लियामेंट बिल्डिंग में बहुत ही जल्द फर्स्ट सेशंस होने वाले थे, तो वहां पर Vice-president Jagdeep Dhankhar जी और लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला जी भी थे। उन्होंने गज द्वार जो कि नए पार्लियामेंट के बिल्डिंग का एक एंट्रेंस है वहां पर नेशनल फ्लैग को होइस्ट किया। तो इसी तरीके से छह एंट्रेंसेस हमें नए पार्लियामेंट बिल्डिंग को देखने को मिलते हैं और ये छह एंट्रेंसों के आगे छह गार्डियन स्टैचूज यहाँ पर रखे गए हैं, सभी छह एंट्रेंसेस के आगे। और ये सभी जो एनिमल क्रीचर्स हैं, ये जो ऑस्पिशियस एनिमल्स हैं, वो सभी इंडियन कल्चर, हमारे एस्थेटिक अपीयरेंस और पॉजिटिव क्वालिटीज को रिप्रेजेंट करते हैं। और ये सभी बिल्डिंग जो है दरअसल वास्तुशास्त्र की मदद से ही, अ, बनवाया गया है। तो सबसे पहला mythical creature या फिर एनिमल जो हमें देखने को मिलता है वो है अश्वा। संस्कृत में अश्वा यानी कि हॉर्स, यहाँ पर आप उसकी इमेज भी देख सकते हैं। तो ये सेरेमोनियल एंट्रेंस है साउथ साइड का और इसका ओरिजिनल लोकेशन अश्वा का जो है वो सन टेम्पल कोणार्क ओडिशा से लिया जा चुका है। वैसे तो महाभारत रामायण में भी हमें अश्वा का रेफरेंस देखने को मिलता है वेज-, वैदिक टाइम से ही, लेकिन यहाँ पर स्पेसिफिकली जो पार्लियामेंट में इंस्पिरेशन लिया गया है वो सन टेम्पल कोणार्क ओडिशा से लिया गया है। टाइम पीरियड रफली थर्टीन सेंचुरी एडी के आसपास। और अश्वा रिप्रेजेंट किसे करता है? हमारे एंड्योरेंस, पावर और डायनामिज्म को रिप्रेजेंट करता है। ये मॉन्यूमेंटल टेम्पल जो है वो हिंदुस्तान में एक जमाने में one of the tallest structure माना जाता है, सन टेम्पल, जो कि सूर्यदेव के चैरियट का हिस्सा था, यानी कि बड़े बड़े व्हील्स और हॉर्सेस जो थे वो सूर्यदेव के चैरियट की तरह यहाँ पर देखे जाते थे। तो हम सभी को ये भी पता है कि उड़ीसा का जो स्टेट एम्बलम है वो भी कोणार्क हॉर्स ही है। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी जो आचार्य नंदलाल बोस ने अपने इलस्ट्रेशंस के द्वारा दिया गया, you know, दर्शाया गया है, उसमें भी अश्वा का रिप्रेजेंटेशन हमें देखने को मिलता है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट जो एनिमल है वो है गजा, एलिफेंट आप कह सकते हैं। तो ये सेरेमोनियल एंट्रेंस है नॉर्थ साइड का, अभी जहां पर फ्लैग होस्टिंग हुआ था। तो ओरिजिनल लोकेशन जहां से इसका इंस्पिरेशन लिया गया है वो है Madhukeshwara temple Banavasi Karnataka, ninth century AD के आसपास। और गजा किसे रिप्रेजेंट करता है? पावर, विजडम, वेल्थ, इंटेलेक्ट और मेमोरी को ये रिप्रेजेंट करने की कोशिश करता है। और इसका इंस्पिरेशन सिमिलरली चालुक्यन टेम्पल से ज्यादातर लिया जा चुका है। चालुक्यन टेम्पल जितने भी हमें मध्य भारत और सदर्न इंडिया में देखने को मिलते हैं, जहाँ, जहाँ पर ज्यादातर ये गजा जो है वो रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलता है। और ये खासकर जो गजा हमने लिया हुआ है वो, अ, मधुकेश्वरा टेम्पल बनवासी कर्नाटक से लिया हुआ है, नाइन्थ सेंचुरी के, अ, टाइम फ्रेम का है।
तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट सा एनिमल mythical creature हमें देखने को मिलता है वो है गरुड़। यहाँ पर आप देख सकते हैं। So east side ceremonial entrance में ये जानवर हमने इंस्टॉल किया हुआ है। करंटली ये, अ, लिंडन म्यूजियम स्टटगार्ट जर्मनी में है। एटीन सेंचुरी एडी, अ, का ये स्टैच्यू माना जाता है। तो गरुड़ा रिप्रेजेंट करता है एस्पिरेशन, प्रॉस्पेरिटी और प्रोग्रेस को। देखिए ओरिजिनली तमिलनाडु के, अ, रीजन में जो है ज्यादातर नायकास पीरियड में जितने भी स्कल्पचर्स हमें देखने को मिलते हैं कुंभकोणम के रीजन में, तो वहां पर ऐसे गरुड़ास का रिप्रेजेंटेशन हमें देखने को मिलता है। करंटली ऐसे स्टैच्यूज जो है वो लिंडन म्यूजियम स्टटगार्ट जर्मनी में है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एनिमल हमें देखने को मिलता है वो है हमसा, स्वान भी आप कह सकते हैं। Public entrance north eastern side है यहाँ पर और ओरिजिनल लोकेशन इसका श्री विजय विठला टेम्पल हम्पी, हम्पी जो कि विजयनगरा का कैपिटल भी हुआ करता था। तो कई सारे विजयनगरा टेम्पल्स में भी हमें ये हमसा देखने को मिलेगा कर्नाटक के रीजन में ही। तो फिफ्टींथ सेंचुरी एडी के आसपास ये, आ, हमने लिया हुआ है इसका इंस्पिरेशन। और हमसा जो है वो power of, uh, discernment, self realisation और विजडम को रिप्रेजेंट यहाँ पर करता है। मोस्टली कई सारे टेम्पल्स के वॉल्स वगैरह में चालुक्यन आर्किटेक्चर में ही हमें देखने को मिलेंगे। सिक्स सेंचुरी एडी में पहली बार, अ, इस हमसा का रिप्रेजेंटेशन हमें चोलाओं के टेम्पल में भी देखने को मिला हुआ है और साथ ही साथ विजयनगरा के एम्पायर में भी कई सारे टेम्पल्स में हमें हमसा का रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलता था। नेक्स्ट है मकरा। ये पूरी तरीके से एक mythical creature ही है। पब्लिक एंट्रेंस जो है वो वेस्ट साइड हमने रखा हुआ है। होयसलेश्वर टेम्पल होलेबिडु में, अ, हमें ये स्कल्पचर देखने को मिलता है। ट्वेल्थ सेंचुरी एडी के आसपास इस स्कल्पचर को बनाया गया था और मकरा सिंबलाइज करता है unity in diversity and peaceful coexistence among the people of different faith throughout the India. ये अनेकता में एकता की बात हम कर सकते हैं। सबसे पहली बार मकरा का रिप्रेजेंटेशन गुप्ता के पीरियड में हमें देखने को मिला और मकरा को यहाँ पर रिवर गॉडेस गंगा के व्हीकल की तरह भी रिप्रेजेंट देखने को मिला। तो यूजुअली डोर जैप्स में हम इसका इस्तेमाल करते हैं मकरा का। यहाँ पर आप उसकी क्लियर इमेज देख सकते हैं। और साथ ही साथ प्रणाली या फिर कई वाटर आउटलेट्स में, सदर्न इंडिया में कई सारे वाटर आउटलेट्स की तरह भी यहाँ पर मकरा को इस्तेमाल किया जाता है। आखिरी जो जानवर mythical creature है वो है शार्दुला। यहाँ पर आप उसकी इमेज देख सकते हैं। थोड़ा बहुत टाइगर और लायन का मिक्सचर आप कह सकते हैं। तो साउथ ईस्ट पब्लिक एंट्रेंस में इसको इंस्टॉल किया गया है। शिवा टेम्पल मोनेरा मध्य प्रदेश से हमने इसका इंस्पिरेशन लिया हुआ है। प्रेजेंट लोकेशन जो है वो, अ, गुजारी महल म्यूजियम ग्वालियर फोर्ट मध्य प्रदेश में और इलेवेंथ सेंचुरी एडी का स्कल्पचर है। ये किसको और दर्शाता है? Perfect balance of strength and grace, क्योंकि लायन और टाइगर का हाइब्रिड इसे माना जाता है, तो परफेक्ट बैलेंस है ये स्ट्रेंथ और ग्रेस का। और सेंट्रल, ईस्टर्न और सदर्न इंडिया में कई सारे टेम्पल आर्किटेक्चर्स में हमें ये शार्दुला देखने को मिलेगा। तो ये थे वो छह जानवर जिनके बारे में आपको जाननी थी, जो कि छह अलग-अलग एंट्रेंस में रखे गए हैं पार्लियामेंट, नहीं पार्लियामेंट के बिल्डिंग में। सो वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास ssb interview से related full fledged online course available है। हर महीने इसके नए बैच स्टार्ट होते हैं। अपने फ्रेंड्स के साथ भी इन्फॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। We also provide you courses like NDA, CDS, AFCAT and Warrior Written is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you next time. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my lecture. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, nda, cds, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।